असलावलेकूम विवर्स आज मैं आपके साथ लेकर रही हूँ चिकन मैकरोनी रेसिपी जो के बहुत ही असान और उम्दा तरीके से बनाई जाती है और आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइ करिएगा और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथी बैल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताके मेरी नई आने वाली वीडियो प्लोट होते ही आपको उसका नौटिफिकेशन मिल जाए तो चिकन मैकरोनी बनाने के लिए आपको जो चीज़े चाहिए आप पहले हुने नौट डाउन कर लें दाइसु ग्राम मैकरोनी बन को भी एक अदट बॉनलेज चीज़िकन ठाइसु ग्राम हरी मिर्च दौ अधट लिमो एक अधट शिम्ला मिर्च दो अधट प्यास एक अधट ओयल 4 and a एक अदर टिमाटर, सोया सॉस एक टेबिल स्पून, सिर्का एक टेबिल स्पून, कैचप एक टेबिल स्पून, लाल मिर्च पॉर्डर हाफ टेबिल स्पून, अधरक लसन का पेस्ट एक टेबिल स्पून, कुटी हुई लाल मिर्च हाफ टेबिल स्पून, काली मिर्च डालने के लिए हमें एक सॉस पैन में एक लीटर पानी डालना है अब हम इसमें एक टेबिल स्पून नमक शामिल करेंगे अब हम इसमें शामिल करेंगे डाइसो ग्राप मैकनोनी अब हम इसमें शामिल करेंगे डो टेबिल स्पून ऑईल हमने इसमें ऑईल और नमक शामिल कराए ताकि मैकनोनी आपस में जोड़ेना हर थोड़ी देर के बाद चम्मस से हिलाएं अब हम इसको कवर करके रख देंगे 5-10 मुनट ताकि मैकनोनी उबल जाए अब हमारी मैकनोनी उबल गई है आप देख सकते हैं कि मैकनोनी आपस में जोड़ी रही है और खिली खिली बनी है अब हम इसे चन्नी की मदद से चान लेंगे पहले एक स्टॉस पैन में टीन टेबल स्पून ओईल डाल कर इसमें प्यास डाल कर इसको लाइट ब्राउन कर लें प्यास को हमेज जादा नहीं पकाना सिर्फ दो मिनट तक पकाना है फिर इसमें 200 ग्राम चिकन डाल कर इसे चिकन वाइट होने तक भूलने नमक है बजरूरत इमाटर एक अदक बारीक कटे हुए पुटी हुई लाल मिर्श हाफ टेबल स्पून अद्रक लाइसन का पेस्ट एक टेबल स्पून काली मिर्श पाउडर एक टेबल स्पून लाल मिर्श पाउडर हाफ टेबल स्पून अब हम इसे मिक्स करेंगे कवर करके दो मिनट तक लो फ्लेम पे पकाएंगे ताकि टेमाटर अपना पानी छोड़ दे अब हम इसे चम्चे की मज़च से हिलाएंगे बन गोबी कटी हुई एड़ करेंगे शिम्ला मिर्च एक अदर कटी हुई सोया सॉस एक टेबल स्पून सिर्का एक टेबल स्पून कैचप एक टेबल स्पून अब इन सब चीजों को अच्छी तरह मिक्स करें और को ऑगब एक टेबल क्टी हुई टेबल इसको स्पाइसी करने के लिए हरी मिर्ज दो अदर शामिल करें अब जो हमने मैकरोनी बॉयल की थी वो शामिल कर देंगे और चम्चे की मज़े से उसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे झाल लोफ लेंपर उसे ढखकन ढखकर दो मिनट तक पकाएं अब स्पाइसी किसम की मैकरोनी तैयार है अब आप इसे और भी चटपड़ा करने के लिए लीमू शामिल करें लीमू आप्शनल है अब हम इसे डिशॉट कर लेंगे तो ये थी मेरी आज की रेसिपी चिकन मैकरोनी उमीद करती हूँ कि आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी आप इसे बनाएं और इसका फीड़बैक मुझे कमेंट बॉक्स में दें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूले और मेरी इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें